नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है अपनी योट्योब चैनल पीएफपी में वीकली क्यों ने सेशन की शुरुवात करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन है अडानी पावर 330 की बाइंग है क्या करना चाहिए बने रहना चाहिए या फिर एक्जिट कर लेना चाहिए एक साल त चाहिए लेकिन अगर यहां पर अच्छी रिकवरी आई तो यहां से वापस उपर जाने के चांसे रहते हैं 340-350 एक रेजिस्टन्स एरिया है यहां पर आपको बुक कर लेना चाहिए क्योंकि यहां पर आपको हेड और शोल्डर पैटन बनने के चांसे नजर आते हैं तो ए 2980 के प्राइस पे बहुत ज़दा लॉस हो रहा है क्या करना चाहिए यहां पर क्या प्रॉफिट में एक्जीट करने को मिल सकता है करना क्या चाहिए तो बज़ाज फिनांस के स्टॉक में आप देख सकता है फिलाल गिरावट तो अच्छी खासी देखने को मिली है यहां पर रिकवरी देखने को मिलनी चाहिए स्टॉक बहुत ज़्यादा वीक हो गया ऐसा नहीं है कमपनी का जो वैल्यूइशन है वो थोड़ा सा हायर साइड पर नजर आता है तो स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिली है तो आपको यहां पर लॉस में तो एक्जीट नहीं करना चाहिए वी बील सबसे पहले डिसकस करते हैं यहां पर जो मोमेंटम चल रहा था वो मोमेंटम तो क्लियरली खतम हो गया है क्योंकि स्टॉक में आपको यह जो सेल आफ देखने को मल रहा है जो प्राइस एक्शन के साथ यह नीचे आता हुआ नजर आता है क्लियरली वी लेवल्स नजर आता है यह लेवल्स पर खरीदारी अटेंट कर सकते हैं लेकिन अगर आप यह सोच रहा है कि यह रैली आपको तुरंट देखने को मलेगी उसके चांसे अभी काफी कम नजर आता है अभी एकत साल के लिए स्टॉक आपको करेक्शन मोड में चाहे वो खरीदारी कर सकते हैं फाइन और गेनिक के बार में बात करें तो यहां पर एक छोटे स्टॉप लोस के साथ खरीदारी करने की अपॉरिचिटी है इस टॉक में घिरावट हुई स्टॉक देखिए यहां पर आपको नीचे आता हुए नजर आता है लेकिन फिला स्टॉक इसक लेंगा है अगर लोसी स्टॉप आपको 35-80 की तरफ आता हुए नज़ हा सकता है जो की अच्छा लेवल है जआं पर आप खी चींदारी कर सकता है लेकिन ब्रेक-आउट हुआ ही लेकिन वापस Fit वापस रिकवरी आई है और टाइम हाई टच किया लेकिन गिरावट हो गई वापस उपर जा रहा है तो अगर यहां पर को स्ट्रॉंग मंतली क्लोज मिल जाता है तो यहां पर हाइर लेवल पे आपको और भी जादा बाइंग होती भी नज़रा सकती है इस टॉक आपको यहां 500-600 दग भी जाता हुआ नज़रा सकता है क्योंकि एक लॉंग टर्म चार्ट का ब्रेक आउट यहां पर होता हुआ नज़रा सकता है हाई रेक के बार में बात करें तो यहां पर भी सिमिलर सिचुएशन है आपको 200 के लेवल से गिरावट देखने को मेली फिर से यहीं से गि कर सकता है तो फिलाल यहां पर आई टी इंडेक्स आपके सामने यहां पर देखिए एक अच्छे लेवल से आपको वापस रिटेस्ट करता हुआ नज़राता है तो अगर यह लेवल वापस तूट जाता है तो क्लियरली अच्छा रहेगा स्टॉक आपको मतलब आपको यह इ इंवेश्टर हैं दस साल से ज्यादा के लिए निवेश करना चाहते हैं तो सबसे पहले यहां पर SBI कार्ड के बार में बात करते हैं SBI कार्ड में आप देख पाएंगे यहां पर अच्छी सिचुएशन मन रही थी स्टॉक कंटिनुसली नीचे आया यह वीक सिचुएशन थ चुका है यहां पर क्लियरली कुछ ज्यादा ही वीकनेस देखने को मल रही है अगर यह बारा सो पचास का जोन भी तोड़ देता है तो स्टॉक और भी जादा नीचे आ सकता है तो यह सेल ऑन राइस वाला स्टॉक है उसमें कोई डाउट नहीं है जुबिलन फूड के बार म नहीं जा पाया यहां पर यह जो रेजिस्टंस था वो भी तूटता हुआ नजर आया लेकिन स्टॉक वापस नीचे आ गया तो अभी यह आपको टाइम करेक्शन में जाता हुआ नजर आ सकता है HDFC लाइफ के बार में बात करें तो फिलाल यहां पर सिचुएशन थोड़ी से अच्छी देखने को मल रही है लंबे समय के आपको यहां पर ब्रेकाउट वाली सिचुएशन दिखाई पड़ती है मेरे इसाब से आपको वेट करना चाहिए आप यहां पर होल्ड करने के बार में सोच सकते हैं अगर वापस यह इसी रेंज में आ जाता है तो क्लियले आपको एक्जिट कर दिना चाहिए बजज फिनांस में अगर आपके पास एडिशनल पैस है तो वहाँ पर जा सकते हैं अगर आपने HDFC लाइफ में कुछ ज़ादा ही निवेश किया थोड़ा बहुत ऐलोकेशन कम कर दीजिए और बजज ट्विंस में आप एंटर कर सकते हैं option buy और sell trading सीखने का शुरुबात कहां से करना चाहिए एक्जामपल है strike price कैसे decide करें कहां buy करें या sell करें देखिए option buying में prefer ये करना चाहिए कि आप add the money के आसपास रहते हैं या फिर near the money रहना चाहिए अगर nifty 50 चल रहा है 18000 तो 18000 का call या put उसी में आपको काम करना चाहिए या 2% move करता हुए नजरा है तो वहाँ पर अच्छा पैसा बनता है लेकिन शुरुवात ही state में आप ATM से शुरू कर सकते हैं मतलब add the money के और selling के बार में बात करें तो वहाँ पर भी बड़ा पैसा यहाँ पर नस्दीक में बनता है add the money में बनता है क्योंकि premium वहाँ पर ज्यादा है लेकिन शुरुवात में आप दूर के strike price sell करके शुरू कर सकते हैं वहाँ पर risk थोड़ा सा कम रहता है हाला कि of course बहुत बड़ा move हो गया जल्दी तो आपर loss भी आपको जल्दी देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप hedge position मना कर रख सकते हैं लेकिन शुरुवात में option buying में नस्दीक रहना है और option selling में दूर रहना है I want to sell call and put in nifty for this week what should be the safe strike price is it good to sell bata 1500 put of January और go for February और हमें jubilant food में कौन सा put बेचना चाहिए तो jubilant food आपको अच्छे support पे मिल रहा है आप 8-10% या 78% नीचे के जो भी strike price है वहाँ पर आप liquid जो आपको मिलता है strike price वो आप sell कर सकते हैं Nifty के बार में बात करें तो Nifty का 4 hourly chart आपके सामने 17,750 का एक important support है 18,250 का resistance नज़राता है अभी market एक interesting stage पे नज़राता है अब दीखे कैसा है यह market ओलरी तीन हफते से आपको sideways नज़राता है तो मैं तो यही suggest करूँगा कि next week जो है वो आपको trending plan करना चाहिए call or put दोनों sell करने की जगा पे आप prefer कीज़े कुछ एक sell करेंगे अगर यह level तूट जाता है तो आप call sell कीज़े और अगर आपको यह level तूटता हुआ नज़राता है तो आप put selling करने का plan कर सकते हैं यह level थोड़ा सा दूर नज़राता है तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर concentrate करके उपर जाए तो आप एक काम कर सकते हैं अगर आपको यह trend line भी तूटता हुआ नज़रा है मतलब 18,000 के उपर एक दिन close हो जाता है तो आप यहाँ पर put selling करने के बार में सोच सकते हैं अगर 17,750 के नीचे निकल भी जाता है तो आप यहाँ पर 18,000 के call sell करने के बार में सोच सकते हैं बाटा इंडिया के बार में बात करें तो फिलाल में put sell करना सजेश्ट नहीं करूंगा स्टॉक कुछ जादा ही भी हो चुका यहाँ पर तीन अफ़ते कॉंसलिट करने के बाद यह breakdown देखने को मिला है तो 1500 तो easily आ सकता है अब भी call selling करना जदा prefer करना चाहिए अगर यह 1500 आ जाता है या 1450 आ जाता है उसके बाद अगर आप put sell करते हैं तो वो जदा preferable रहेगा मैं समझ नहीं पा रहा हूं आपके आप पूछना चाते हैं अगर आप यह पूछना चाते हैं कि आप जो करते हैं कोई भी prediction करता है तो उसे improve कैसे करना चाहिए तो practice से ही होता है of course यहाँ पर जितने जादा चार्ट आप देखेंगे अगर आप technical analysis कर रहे हैं तो जितना जादा आप चार्ट देखेंगे जितने जादा चार्ट को आप study करेंगे और अलग-अलग stocks में करेंगे उतना ही जादा आपका हाथ बैठता जाएगा और एक पैट जो अलड़ी बन चुका था तो मैंने इनसे request किया था कि आप यह next time पूछे next Q&A session में पूछे जिससे दूसरे लोग भी देख पा है तो यहाँ पर जो सबसे पहला question है कि tax saving जो ELSS है वो ज्यादा return दे रहे हैं दूसरे category के mutual fund से per year और उनके fund manager भी ज्यादा professional नजर आता है तो क्या सिर्फ हमें tax saver ELSS में invest करना चाहिए या फिर दूसरे category में भी करना चाहिए क्या इसके कोई demerit है तो देखिए आपने जो कहा ELSS अच्छे return देते हैं clearly अच्छे return देते हैं क्योंकि यहाँ पर generally blue chip ही रहते हैं बहुत जादा risky stocks यहाँ पर ELSS में नहीं लिये जाते हैं इ वहाँ पर returns भी तो ज्यादा रहते हैं तो आपको बहुत जदा extraordinary 20% के ऊपर के returns मिलेंगे 25% के CHGR वाले भी mutual funds रहते हैं वहाँ पर risk भी उतना ही ज्यादा रहता है market जब गिरता है तो उनका drawdown भी उतना ही ज्यादा रहता है तो यह एक demerit रहता है कि profitability आपकी जो blue chip में मिलती है जो nifty के आसपास मिलती है उसके आसपास आप थोड़े से limit हो जाते हैं उसमें कोई बुरा ही नहीं है of course आप सबका target अलग-अलग होता है जिसका risk taking ability है वो थोड़ा सा small cap में लेना पसंद करेगा अगर आपकी risk taking ability कम है तो आप ELSS में ही सिर्फ निवेश करते हैं तो कोई भी इशू नहीं है यह सिर्फ return के अलावा इसमें कोई दूसरा demerit मुझे तो पॉर्सनली नजर नहीं आता है Every year आपको ELSS में at least 1 lakh का निवेश करना पड़ता है तो क्या mutual fund की company हर साल बदलती रहनी चाहिए या फिर same में continue करना चाहिए एक दो company के साथ तो यहाँ पर same में continue कीज़े कोई issue नहीं है आप same mutual fund जो भी आप AMC है आपके asset management company उसके साथ आप continue कर सकते हैं बार बार बदलने का कोई फायदा नहीं रहता है same के साथ continue करेंगे उतना ही अच्छा है is it good to continue in tax saving ELSS after 3 years of lock-in period और switch to other new funds मैं तो continue करना प्रजादा प्रेफर करता हूँ देखिए जैसे आपने खुद बताया returns अच्छे हैं यहाँ पर returns अच्छे हैं तो क्या problem है रखने में अगर यह कोई debt होता है कि जहाँ पर fix 5% या 6% या 8% मिलता है तो निकल जाते हैं तो ठीक है tax saving के लिए एक बार डाल दिया फिर निकल जाना है लेकि यह तो equity है equity में यहाँ पर अच्छे returns भी मल रहा है तो long term के लिए बने रहना चाहिए सिर्फ ELSS में डालेंगे तो भी कोई issue नहीं रहता है और यहाँ पर 3 year return seems largest in every find is it just an illusion or truth क्योंकि पिछले 3 साल जादा अच्छे रहे हैं इसलिए आपको ऐसा देखने को मल रहा है कोई illusion नहीं है लेकि लिए इसलिए आपको यहाँ पर ज्यादा अच्छा देखने को मल रहा है बाकि इसमें कोई illusion जैसा नहीं है निफ्टी 50 विल मोस्टी अगें मूव टूर्स 52 विक हाय लेकिन बहुत से ब्लू चिप स्टॉक्स है जो की 20-30% नीचे चल रहा है बजाच फिनांस बर्जोर पें अगर स्टॉक में कुछ अलड़ी बड़ा मूव हो चुका है तो ठीक है बजाच फिनांस कैसा है अलड़ी गिर चुका है कुछ ज्यादा ही गिर चुका है रीसेंट टाइम में अगर बजेट से पहले स्टॉक बहुत बढ़ जाता है तो वहाँ पर प्रेफर कीजे मत खरीद कि यह अच्छा आने वाला था फैक्टरीन हो चुका होगा और अगर बहुत गिर गया है तो खरीदने में ज्यादा इश्यू नहीं है क्योंकि जो बुरा आने वाला था वह अलड़ी फैक्टरीन हो चुका है मुश्किल से अभी पांच-दैस परसेंट और गिर सकता है लेकि इंट्रेस्मेंट हो सकता है तो यहां पर अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो अभी फिलाल सेल ऑन राइस वाला यह स्टॉक बनता हुआ नजर आता है क्योंकि स्टॉक में ब्रेकाउट अच्छा देखने को मला एक साल का कॉंसलिडेशन फिर ब्रेकाउट लेकिन फिर से स अच्छी है नवीन फिर इनका काम अच्छा है लेकिन अभी स्टॉक अलड़ी काफी भाग चुका है तो अभी आपको थोड़ा सा रेस्ट करता हुआ नजर आ सकता है फाइन और इसको अलड़ी हमने डिसकस किया बोरो सिल की बार में बात करें तो इसका 500 के आसपास एक अच ही करना है क्योंकि स्टॉक में अभी इंपोर्टेंट सपोर्ट तूट चुका है यहां पर टाइम करेक्शन चल सकता है आई होप आपको वीडियो पसंद आता है कुछ सीखने को मिलता है थांक्यू स्टे हापी हापी इंवेस्टिंग